ये राधा और कृष्ण का प्रेम है रानियों को लगा ऐसा कैसे हो सकता है कि दूद उनों ने पिया और चरनों में छाले इनके पड़ गए नहीं नहीं आखिर क्या है ऐसा राधा में कौन बताएगा हमें राधा रानिय का चरित्र कौन कहेगा कौन थी हमें राधा किस से पूछें वो ही तो बता सकता है जिसने राधा को देखा हो राधा के संग्रा ऐसा कौन है यहां द्वारिका में तो एक नाम याद आया रोहिनी मिया बलराम जी की जो मा है रोहिनी रोहिनी के पास सब रानिया गई पूछा हमें बताओ एक प्रश्न है क्या प्रश्न है प्रश्न है कौन थी राधा हसने लगी रोहिनी मिया अरे रानियो मैं क्या प्रश्न पूछ लिया तुमने कौन थी राधा जानती हो अगर इसका उतर क्रश्न ने सुन लिया तो उसकी क्या दशा होगी क्या हालत होगी उसकी रानियोंने का कैसे सुन लेंगे वो तो सभा में बैठे हम यहां मैल में बैठी है कितनी दूर सभा उनको थोड़ी सुनाई देगा तो हसने लगी रोहिनी मिया तुम अब तक प्रेम को समझ नहीं पाई तुम नहीं जानती कैसा है कृष्ण राधा का प्रेम एक ठीटी को कितने भी किलोमीटर कोसों दूर जो मीठा होता न उसकी सुगन्दा जाती है जहां राधा नाम होता है चाए कृष्ण लाखों कोस दूर हो लेकिन उस राधा नाम को सुन करके कृष्ण अपने आप खेचा चलाता तुम रोक नहीं पाओगी कृष्ण को वो आ गया और उसने सुन लिया राधा राधा रानी का चरित्र तो क्या दशा होगी उसकी जानती हो तुम रानी उने का नहीं नहीं हम समाल लेंगी एक काम करो द्वारपाल कोई खड़ा करेंगे तो उसको तो कृष्ण हटा के अंदर आ जाएं कृष्ण की बेहन को खड़ा करो सुवद्रा को खड़ा करो बहन रोग देगी तो कृष्ण जिद नहीं कर पाएगा सुबद्रा को बाहर खड़ा कर दिया गया और यहां शुरू हुआ राधा चरिताम्र रानियों ने सुनाना शुरू किया रोहनी मैया ने सुनाना शुरू किया ब्रेज में एक बड़ा सुन्दर सा गाउं है बरसाना व्रशुभान उपर और उस व्रशुभान की बेटी लाली है राधा बस राधा नाम बोला कि वहां सुधर्मा सभा लगी थी सभा मेशी कृष्ण सिंगासन पर विराजमान थे उधर राधा नाम लिया और यहां कृष्ण का शरीर एकदम कापा मानो कोई करंट लगाओ क्या हुआ बलराम वही पास में विराजमान थे बलराम जी तो जानते हैं कृष्ण के स्वभाव को क्या हुआ कृष्ण कुछ नहीं अपने आप को रोका कृष्णे लेकिन वहाँ जैसे रोहिनी मया ने शिराधा चरीतामरत की कथा आगे बढ़ाई एक समय आया जब कृष्ण अपना धैर्य धारन नहीं कर पाए सभा छोड़ करके भागे सब पीछे पीछे बलराम जी भागे अरे अरे कृष्ण रुको कृष्ण रुको पर कृष्ण दोड़ते दोड़ते भागते भागते दर्वाजे परा करके खड़े हो गए कृष्ण बलभद्र सुवद्रा तीनों कान लगा करके शिराधा रानी के चरित्र को सुनने लगे और सुनते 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 प्रेम की दशा देखिए कि उस प्रेम कथा को सुनते सुनते कृष्ण का शरीर गलने लगा लोहा गल नहीं सकता लेकिन लोहे पर अगर ताप अगनी लगाई जाए तो लोहा भी पिखल जाता है ये देह गल नहीं सकता लेकिन अगर इस देह पर प्रेम की ताप लगाई गई तो शी कृष्ण का शरीर बलभद्र सुबद्रा का शरीर पिखलने लगा हाथ भीतर गुस गए चरन भीतर चले गए आँखें विशाल बड़ी बड़ी हो गई तभी देवर्शी नारज जी वहां से निकले और ये दशा देखी तो रोका रुख जाओ रुख जाओ बंद करो ये शी राधाराने का चरेतर क्योंकि बंद नहीं करोगे तो ये क्रिश्ण का शरीर धरा में समा जाएगा उसी रूप को शी क्रिश्ण ने जगनात पुरी में शी क्रिश्ण बलभद्रा सुबद्रा के रूप में प्रगट किया दिखाया जगत को की प्रेम ये कर सकता है देखो परमात्मा को पिगला सकता है वो प्रेम